हेलो डिफेंस लवर्स, आज की टॉप हेडलाइंस कुछ इस प्रकार है। भारत और चीन के बीच जल्दी कंडक्ट की जाएगी कोर कमांडर्स लेवल की अगली मीटिंग। अफगानिस्तान में पकड़े गए हैं 10 चाइनीज जासूस। पाकिस्तान की तरफ से इंडियन एयरफोर्स के बालाकोट एयर स्ट्राइक का सच आया सामने। साउथ चाइना सी में भारत और वियतनाम कंडक्ट करेंगे पासेक्स नेवल एक्सरसाइज, जो कि होगा चीन के लिए सीधा संदेश। और 2023 में लॉन्च हो सकती है दुनिया की पहली लकड़ी से बनी सैटेलाइट। भारतीय विदेश मंत्रालय की तरफ से इस बात की जानकारी दी गई है कि पूर्वी लद्दाख में LAC पर कंप्लीट डिसएंगेजमेंट करने के उद्देश्य के साथ भारत और चाइना के बीच कोर कमांडर्स लेवल की अगली मीटिंग जल्द ही आयोजित की जाएगी। और विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव की तरफ से इस बात की एक बार फिर से जानकारी दी गई है कि भारत और चीन के बीच डिप्लोमेटिक और मिलिट्री चैनल्स के माध्यम से कम्युनिकेशन जारी है और जिसमें दोनों पक्ष एक दूसरे की पोजीशंस को समझने की कोशिश कर रहे हैं। खैर वैसे इस तरह की कोशिश तो काफी लंबे समय से चल रही है, लेकिन अब बस इंतजार है इस कोशिश के कामयाब होने का। और इसके अलावा एक रिपोर्ट ये भी सामने आई है कि 26 और 27 दिसंबर को साउथ चाइना सी में भारत और वियतनाम की नेवी पासेक्स नेवल एक्सरसाइज को कंडक्ट करेगी, जिसमें भारत की तरफ से anti submarine warfare corvette INS Kiltan भाग लेगी। और आपको बता दें कि इंडियन नेवी की INS Kiltan करीब 15 टन तक के ह्यूमैनिटेरियन स्टोर्स को लेकर वियतनाम पहुंच चुकी है, जो कि सेंट्रल वियतनाम में आई बाढ़ से प्रभावित लोगों की मदद के लिए है। और वैसे हमारे पास आपके लिए चिंदी पड़ोसी से जुड़ी भी एक रिपोर्ट है, और वो ये है कि अफगानिस्तान की नेशनल डायरेक्टरेट ऑफ सिक्योरिटी ने करीब 10 चाइनीज सिटीजन्स को आतंकवाद में शामिल रहने और जासूसी के आरोप में हिरासत में लिया है। और बाकी आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि हमारे चिंदी पड़ोसी के चिंदी जासूस चिंदी हरकतें करते हुए पकड़े गए हैं। साउथ कश्मीर के सोफियन जिले में एक जॉइंट ऑपरेशन लॉन्च किया गया है और जबकि इस ऑपरेशन के दौरान आतंकी और सिक्योरिटी फोर्सेस के बीच मुठभेड़ की रिपोर्ट भी सामने आई है। हालांकि फिलहाल अभी ऑपरेशन जारी है और इस पर डिटेल्स आनी बाकी हैं। इसके अलावा सोफियन जिले के अमशीपोरा एनकाउंटर मामले में इंडियन आर्मी ने समरी ऑफ एविडेंस की प्रक्रिया को पूरा कर लिया है और जिससे संभावना बन रही है कि इस मामले में दोषी पाए गए सोल्जर्स के खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई हो सकती है। और जांच में पाया गया है कि इस एनकाउंटर के दौरान न केवल अफस्पा कानून के तहत दी गई पावर्स का दुरुपयोग हुआ है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद इंडियन आर्मी चीफ द्वारा काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशंस के लिए बनाए गए चार्टर का भी उल्लंघन किया गया है। और बता दें कि समरी ऑफ एविडेंस का मतलब होता है कि मामले की जांच इंडियन आर्मी की तरफ से पूरी हो चुकी है और अब आगे की कार्रवाई के लिए इंडियन आर्मी के टॉप ऑफिशियल्स की इजाजत मिलते ही सजा सुनाई जाती है, जिसमें कोर्ट मार्शल की कार्रवाई होती है। बाकी ये कोर्ट मार्शल क्या होता है इसके बारे में ऑलरेडी हमने वीडियो बनाई है, जिसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा।
पिछले साल फरवरी में इंडियन एयरफोर्स ने बालाकोट में स्थित जो आतंकी लॉन्च पैड्स पर एयर स्ट्राइक करी थी, जिसमें करीब 300 आतंकी मारे गए थे। हालांकि वो बात अलग है कि पाकिस्तान ने कभी भी इस बात को स्वीकार नहीं किया कि इस एयर स्ट्राइक में एक बड़ी तादाद में आतंकी मारे गए थे, बल्कि पाकिस्तान के मुताबिक तो इस एयर स्ट्राइक में केवल उनके कुछ पेड़ों को नुकसान पहुंचा था और अगर बात करें किसी कैजुअलिटी की तो उसमें केवल एक कौवा मारा गया था और उसी कौवे की मौत का बदला लेने के लिए उन्होंने अगले ही दिन भारत में अपने F-16 और JF-17 भेज दिए थे। और फिर उसके बाद क्या हुआ ये तो हर कोई अच्छे तरीके से जानता है। और इंडियन एयरफोर्स की एयर स्ट्राइक को लेकर पाकिस्तान को जो दावा था वो उतना ही सच है जितना कि ये कि पाकिस्तान एक बहुत ही शांतिप्रिय देश है और लोन तो उसने कभी किसी से लिया ही नहीं है। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम ये बात आपको फिर से क्यों बता रहे हैं, तो आपको बता दें कि भले ही पाकिस्तान सरकार ने खुलकर कभी भी इस बात को स्वीकार नहीं किया कि बालाकोट एयर स्ट्राइक में करीब 300 के आसपास आतंकी मारे गए थे, लेकिन अभी हाल ही में एक पाकिस्तान न्यूज चैनल में इंटरव्यू के दौरान पाकिस्तान के ही फॉर्मर डिप्लोमेट ने इस बात को स्वीकार किया है कि इंडियन एयरफोर्स की बालाकोट एयर स्ट्राइक में पाकिस्तान ने करीब 300 लोग खोए थे। हालांकि वो बात अलग है कि पाकिस्तान के इस फॉर्मर डिप्लोमेट ने उन 300 लोगों को आतंकी ना बताकर स्टूडेंट बताया है जो कि उनकी मदरसा में पढ़ रहे थे और वहाँ किस तरह की पढ़ाई होती है इसके बारे में तो उन्होंने कुछ नहीं बताया। और इसके माध्यम से वो ये कहना चाह रहे थे कि इंडियन एयरफोर्स के बालाकोट एयर स्ट्राइक में जो ये दावा किया गया था कि ये एयर स्ट्राइक बिना किसी कोलेटरल डैमेज के या मिनिमम कोलेटरल डैमेज के बिल्कुल सटीकता के साथ अंजाम दी गई थी, तो पाकिस्तान के फॉर्मर डिप्लोमेट ने इस एयर स्ट्राइक में कोलेटरल डैमेज के तौर पर उन्हें 300 आतंकियों को गिना है जिन पर स्ट्राइक की गई थी। और पाकिस्तान के इस फॉर्मर डिप्लोमेट का नाम है Zafar Halali और उनके बारे में अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको ये इंटरव्यू मिल ही जाएगा। और इसी वीडियो में Zafar Halali ने इस बात को भी स्वीकार किया है कि इंडियन एयरफोर्स की स्ट्राइक के बदले जो पाकिस्तान एयरफोर्स की कार्रवाई थी वो बिल्कुल भी पर्याप्त नहीं थी और पाकिस्तानी एयरफोर्स के फाइटर्स आए तो थे भारत की मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को निशाना बनाने के लिए, लेकिन इंडियन एयरफोर्स के फाइटर्स ने जब उनको इंटरसेप्ट किया तो वो अपने मिशन में कामयाब नहीं हो पाए। इसरो की तरफ से इस बात की जानकारी दी गई है कि भारत के दूसरे मून मिशन यानी कि Chandrayaan-2 से आए फर्स्ट सेट ऑफ डेटा को रिलीज कर दिया गया है और ये सभी यूजर्स के लिए जारी किया गया है, यानी कि आम जनता के लिए भी। और इसरो का ये भी कहना है कि इस मिशन के तहत सारे एक्सपेरिमेंट सही तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। बाकी स्पेस सेक्टर से जुड़ी एक जानकारी आपको और दे दें कि जापान स्पेस जंक यानी कि अंतरिक्ष में मौजूद मलबे को कम करने के लिए इको फ्रेंडली सैटेलाइट प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है और इसी के तहत 2023 में जापान एक ऐसी सैटेलाइट को लॉन्च करेगा जो कि दुनिया की पहली लकड़ी से बनी हुई सैटेलाइट होगी। हालांकि ये टेक्नोलॉजी किस तरीके से होगी इसके बारे में फिलहाल ज़्यादा डिटेल्स सामने नहीं आई हैं, लेकिन इस तरह की इको फ्रेंडली सैटेलाइट्स को बनाने का जो आइडिया है वो काफ़ी अच्छा है। पाकिस्तान के विदेश मंत्री की तरफ से जो दावा किया गया था कि भारत अपने आंतरिक मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए उनके खिलाफ किसी तरह के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को कंडक्ट कर सकता है, तो पाकिस्तान विदेश मंत्री के इस दावे पर भारतीय विदेश मंत्रालय का एक बयान आया है जिसमें उनका ये कहना है कि पाकिस्तान के इस दावे को पूरी तरीके से इग्नोर किया जाना चाहिए, क्योंकि हमारे पड़ोसी देश की लीडरशिप इस तरह के फिक्शियस और ह्यूमरस स्टेटमेंट्स दे रही है जो कहीं से भी सच नहीं है। और भारतीय विदेश मंत्रालय के मुताबिक भारत के खिलाफ इस तरह के फिक्शियस और ह्यूमरस स्टेटमेंट देना पाकिस्तान लीडरशिप का अब एक डेली रूटीन बन चुका है।
और चूंकि इस तरह के स्टेटमेंट बिना किसी आधार के दिए जाते हैं तो इसलिए इन्हें इग्नोर करना ही सही रहेगा। और बता दें कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन वाला दावा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की तरफ से भी किया गया था। कल के जो हमारे टॉप 3 कमेंट्स हैं वो कुछ इस प्रकार है। तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही, और अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके हैं तो इसे लाइक करे बिना कहीं ना जाएं। बाकी इस एपिसोड को लेकर आप अपने सजेशंस और क्वेरीज कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। और अगर आप उनमें से हैं जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।